अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे खड़े मसाले का chicken stew की रेसिपी। ये बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी बनकर तैयार होगा तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। तो स्टू बनाने के लिए यहाँ पर हमें सबसे पहले दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड करना है। तो यहाँ पर हम दो बड़े चम्मच ऑयल ऐड कर देंगे और इसी के साथ हम यहाँ पर कुछ खड़े मसाले लेंगे, क्योंकि हमें स्टू खड़े मसाले का बनाना है तो हम सारे मसाले खड़े ही ऐड करेंगे। तो यहाँ पर हमने दो तेज़पत्ता लिए हैं जिसको बीच में तोड़ लिया था। वन टीस्पून ज़ीरा, दो दालचीनी के टुकड़े, एक बड़ी इलायची, सात से आठ लौंग और सात से आठ सिया मिर्च। तो खड़े मसाले यहाँ पर ऐड कर दिए हमने और इनको अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ पर जो है हमारे मसाले अच्छी तरह से भुन गए हैं तो इनके ऊपर अच्छा सा कलर आ गया है। तो इसी के साथ यहाँ पर हमने 500 ग्राम चिकन लिया है, जिसको हमने अच्छी तरह से वॉश करके सारा पानी इसका ड्राई कर दिया था। तो चिकन ऐड कर देते हैं यहाँ पर हम। तो यहाँ पर हमने चिकन ऐड कर दिया है और चिकन को हम अच्छी तरह से चला देंगे ऑयल के साथ ही, जिससे सारे मसाले में चिकन अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर चिकन को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है और चार से पाँच मिनट अच्छी तरह से इसको चिकन को हमें बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ यहाँ पर हमने एक अदरक को हमने बड़े टुकड़े को बारीक स्लाइस में काट लिया था और इसी के साथ यहाँ पर हमने दस से बारह लहसुन की कली ली है, जिसका हमने दो पीसेस बना लिए थे। तो यहाँ पर हमने छः तीखी वाली लाल मिर्च ली है तो यहाँ पर लाल मिर्च भी ऐड कर देंगे और इसी के साथ यहाँ पर हम वन टीस्पून नमक ऐड करेंगे और <clears throat> यहाँ पर हमने अच्छी तरह से सारे मसालों को मिला देना है, जिससे हमारे मसाले अच्छी तरह से चिकन में मिक्स हो जाएंगे। और चार से पाँच मिनट इसको और बनाएंगे अच्छी तरह से हम। और गैस का फ्लेम हमें हाई ही रखना है। तो यहाँ पर हाई फ्लेम पर अच्छी तरह से चार से पाँच मिनट हमने इसको बना लिया है। और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड करेंगे एक कप दही और गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो कर देना है, क्योंकि दही डालते टाइम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए। लो फ्लेम पर जो है दही बिल्कुल भी नहीं फटेगी। हाई फ्लेम पर ऐड करेंगे तो दही फट जाएगा, तो इसलिए गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है और लो फ्लेम पर ही हम दही को ऐड करेंगे। तो देखिए इसको अच्छी तरह से चला देंगे और ये अच्छी तरह से मिल जाएगा, फिर हम गैस का फ्लेम चला देंगे। तो यहाँ पर देखिए दो बड़े साइज़ के हमने टमाटर लिए थे, जिसके बड़े बड़े पीसेस बना लिए। तो यहाँ पर हमने टमाटर भी ऐड कर दिए हैं और इनको हम अच्छी तरह से चला देंगे और अच्छी तरह से बना लेंगे, जिससे हमारे टमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। और इसी के साथ यहाँ पर हमने तीन हरी मिर्च को इस तरह से दो पीसेस में काट लिया है, तो हरी मिर्च भी ऐड कर दी है यहाँ पर हमने।
तो अब जो है यहाँ पर हमें सारे खड़े मसालों को अच्छी तरह से भून लेना है और फिर हम इसमें प्याज ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर हमने 500 ग्राम प्याज ली है और इसको इस तरह से बारीक रफली चॉप कर कर रख लिया था हमने और अच्छी तरह से धो लिया था इसको। तो प्याज को ऐड कर देंगे और अच्छी तरह से इसको यहाँ पर हम मिला देंगे प्याज को, जिससे सारे मसालों में प्याज अच्छी तरह से मिल जाएगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, प्याज को हमने अच्छी तरह से मिला दिया है और अच्छी तरह से इसको प्याज को हमने मिला दिया है और हम इसको 10 मिनट तक हाई फ्लेम पर बनाएँगे, जिससे प्याज जो है हमारी अच्छी तरह से भुन जाएगी। तो यहाँ पर 10 मिनट हो गए हैं और प्याज हमारी बहुत अच्छी तरह से भुन गई है और इसके ऊपर हल्का गुलाबी कलर भी आ गया है प्याज के ऊपर। तो इसमें हम कुछ मसाले ऐड कर लेंगे यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर ऐड करेंगे वन टीस्पून हल्दी। इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है स्टू का तो हल्दी ज़रूर ऐड कीजिएगा। और इसी के साथ हम ऐड करेंगे पिसा हुआ धनिया पाउडर। तो यहाँ पर हमने वन टीस्पून पिसा हुआ धनिया पाउडर ऐड किया है और सभी मसालों को अच्छी तरह से मिला देंगे और इनको जो हम अच्छी तरह से भून लेंगे मसाले को, जिससे हमारे मसाले जो है अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए बहुत अच्छी तरह से जो है हमारे मसाले भुन गए हैं। तो अब हम इसको बनाने के लिए पानी ऐड करेंगे यहाँ पर हम। तो यहाँ पर हम ऐड करेंगे दो कप पानी। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हमने दो कप पानी ऐड कर दिया है और इसको हम मीडियम फ्लेम पर बनाएँगे पंद्रह मिनट के लिए। बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर छोड़ देना है। आप चाहे तो इसको प्रेशर कुकर में बना सकते हैं। तीन सीटी हाई फ्लेम पर लगा लीजिएगा। ये तीन सीटी में बहुत अच्छी तरह से कुक हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, पंद्रह मिनट हो गए हैं और हमारा स्टू जो है अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब हम इसमें धनिया ऐड कर देंगे। तो धनिया ऐड करके हम पाँच मिनट और बनाएँगे। इससे गार्निश धनिया से फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है स्टू का। और इसी के साथ हमने यहाँ पर तीन हरी मिर्च को इस तरह से टू, दो स्लाइस में काट कर रख लिया था। तो हरी मिर्च भी ऐड कर दी है और इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे फ्रेंड्स। और यहाँ पर जो है स्टू हमारा बहुत अच्छी तरह से भुन गया है और खड़े मसाले का स्टू जो है हमारा बनकर तैयार हो गया है। तो फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर बनाइएगा ये chicken stew. आपको रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और एक बार आप ये मज़ेदार और डिलीशियस chicken stew बनाकर ट्राई कीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा लजीज और टेस्टी chicken stew बनकर तैयार हुआ है फ्रेंड्स।